Welcome to exam Sahpathi. आज के इस क्लास में हम लोग January से जून तक आपके जो भी mahatvapurn सूचकांक जारी हुए हैं, ठीक है, चाहे वो आपके वैश्विक स्तर पे जारी हुए हैं या फिर Bharat सरकार द्वारा राज्यों के लिए जारी किए गए हैं, उन सबको शामिल किया जाएगा। अगर आप यहाँ पे पहली बार आए हैं तो यूट्यूब पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके अलावा Telegram पे, Instagram पे और Facebook पर भी हमें आप Follow कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं पहला। तो पहला है हमारा आपका वैश्विक खुशहाली सूचकांक, यानी कि आपका ग्लोबल हैप्पीनेस index, और ये 2022 के लिए जारी की गई है। इसमें जो है Bharat की rank क्या है, तो Bharat इसमें है 136 प्लेस पे, यानी कि 136वें नंबर पे। पहले नंबर पे कौन सा है देश, तो ये आपका फिनलैंड देश इसमें पहले नंबर पे है वैश्विक खुशहाली सूचकांक में। नेक्स्ट हमारा है विश्व वायु शक्ति सूचकांक, और ये 2022 के लिए जारी की गई। तो विश्व वायु शक्ति सूचकांक में आपके Bharat की rank है तीसरी, ठीक है ना। पहले नंबर पे इसमें कौन है, तो पहले नंबर पे आपका यूएसए है, और Bharat की rank क्या है, तो ये आपके Bharat तीसरे नंबर पे है विश्व वायु शक्ति सूचकांक 2022 में। ट्रैवल and टूरिज्म index जो है अभी जारी किया गया, तो यानी कि ट्रैवल and टूरिज्म विकास सूचकांक है, यानी कि डेवलपमेंट index. तो travel and tourism development index 2021 के लिए जारी की गई, और इसमें Bharat की rank क्या है, तो Bharat की rank है इसमें 54, यानी कि चौवनवें sthan पे है आपका। पहले नंबर पे कौन सा देश है, तो पहले नंबर पे आपका ट्रैवल and टूरिज्म index में आपका जापान पहले नंबर पे है। अगला हमारा है भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक, यानी कि करप्शन परसेप्शन index 2021 के लिए जारी की गई। तो इसमें जो आपका Bharat की rank है, तो करप्शन परसेप्शन index यानी कि भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक में पचासी है Bharat की rank. पहले नंबर पे आपके तीन देश संयुक्त रूप से हैं, यानी कि तीनों देश आपके पहले ही नंबर पे हैं। तो संयुक्त रूप से आपके डेनमार्क, फिनलैंड और न्यूजीलैंड जो है ये आपके पहले नंबर पे स्थापित हैं, ठीक है, भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक में Bharat की rank है पचासी। वैश्विक डिजिटल कौशल तत्परता सूचकांक यानी कि आपका global digital skill readiness index 2022 में Bharat की rank क्या है, तो याद रखना ये एक ऐसी index है जिसमें Bharat पहले नंबर पे है। तो ये है आपका वैश्विक डिजिटल कौशल तत्परता सूचकांक यानी कि global digital skill readiness index, इसमें Bharat की rank क्या है, तो ये आपके पहले नंबर पे है। कौन जारी करता है इसे, तो इसको जारी करता है सेल्स फोर्स। नेक्स्ट हमारा है अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक यानी कि इंटरनेशनल इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी index 2022 में Bharat की rank क्या है, तो ये आपका यूएसए के द्वारा जारी किया जाता है और इसमें प्रथम sthan पर भी यूएसए है। Bharat की rank है आपका 43, तो अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक में Bharat है तिरालीसवें नंबर पे। ईआईयू यानी कि इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट एक संस्था है, ये आपकी जारी करती है लोकतंत्र सूचकांक यानी कि डेमोक्रेसी index 2021 के लिए जारी की गई ईआईयू के द्वारा, और इसमें Bharat है आपके छियालीसवें नंबर पे। पहले नंबर पे कौन है, तो पहले नंबर पे आपका नॉर्वे देश है। आपके किस किस सूचकांक में, तो लोकतंत्र सूचकांक में डेमोक्रेसी index 2021।
विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक अभी मई महीने में जारी की गई थी। World press freedom index reporters without border संस्था के द्वारा जारी की जाती है और 2022 के लिए जो ranking जारी की गई इसमें Bharat 150वें sthan पे आ गया है। पहले नंबर पे कौन है? तो पहले नंबर पे इसमें भी आपका नॉर्वे है। तो लोकतंत्र सूचकांक में भी पहले नंबर पे नॉर्वे है और आपका विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में पहले नंबर पे नॉर्वे है। Bharat की rank है विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में 150। अगला हमारा जो है पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक अभी हाल ही में जो है येल यूनिवर्सिटी के द्वारा जारी किया गया था। 180 देशों के लिए जारी किया गया और इसमें Bharat की rank जो है सबसे निचली रही, यानी कि 180वें sthan पे इसको दिखाया गया Bharat को, ठीक है ना। पहले नंबर पे कौन था? तो पहले नंबर पे इसमें जो है आपका डेनमार्क था। कौन सा सूचकांक है? एनवायरनमेंट परफॉर्मेंस index 2022, यानी कि पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक जारी किसने किया था? तो येल यूनिवर्सिटी ने जारी किया था। नेक्स्ट हमारा है वैश्विक सतत विकास रिपोर्ट। तो वैश्विक सतत विकास रिपोर्ट यानी कि आपका ग्लोबल सस्टेनेबल डेवलपमेंट रिपोर्ट जारी की गई 2022 के लिए और इसमें Bharat की rank है 121। पहले नंबर पे इसमें कौन है? तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट index में पहले नंबर पे आपका है फिनलैंड, ठीक है। तो ग्लोबल सस्टेनेबल डेवलपमेंट रिपोर्ट 2022 के लिए जारी की गई, Bharat का rank क्या है? 121। विश्व प्रतिस्पर्धात्मक सूचकांक यानी कि आपका वर्ल्ड कॉम्पिटिटिवनेस index. तो विश्व प्रतिस्पर्धात्मक सूचकांक प्रतिस्पर्धा में Bharat किस नंबर पे है? तो ये है आपके सैंतीसवें नंबर पे। और इस लिस्ट में पहले नंबर पे कौन है? तो वैश्विक प्रतिस्पर्धात्मक सूचकांक में डेनमार्क पहले नंबर पे है, Bharat का rank है आपका 37। वैश्विक शांति सूचकांक यानी कि आपका ग्लोबल पीस index जो है June महीने में जारी किया गया था और इसमें जो है Bharat की rank क्या है? तो इसमें Bharat है आपका 135वें नंबर पे। पहले नंबर पे कौन रहा? तो पहले नंबर पे आपका आइसलैंड है, ठीक है। Bharat की rank क्या है? 135 है। अभी आपको स्टार्टिंग में ही बताया गया था वैश्विक खुशहाली सूचकांक, तो उसमें आप बताएंगे कि वैश्विक खुशहाली सूचकांक में Bharat की rank क्या है, अगर आपको याद हो तो, ठीक है। नेक्स्ट हमारा है विश्व वैश्विक लिवेबिलिटी सूचकांक। तो वैश्विक लिवेबिलिटी सूचकांक क्या जारी करता है? ये जारी करता है कि दुनिया का सबसे रहने योग्य शहर कौन सा है, ठीक है ना। और इसमें वियना ऑस्ट्रिया को जो है सबसे रहने योग्य शहर बताया गया पूरे विश्व में। तो वियना जो है किस देश का शहर है? तो वियना ऑस्ट्रिया देश का शहर है। Bharat का जो है इसमें आपके दिल्ली जो है पूरे Bharat में पहले नंबर पे रही, जिनमें आपका पूरे विश्व में इसका sthan था एक सौ बारहवां, ठीक है ना। और मुंबई आपका एक सौ सत्रहवें नंबर पे था। अंतिम sthan जो है किसका रहा? तो अंतिम sthan आपका दमिश्क शहर का रहा, जो कि किस देश का शहर है? तो ये आपके सीरिया का शहर है दमिश्क, ठीक है। तो पूरे विश्व में सबसे रहने योग्य शहर Vienna Austria. Coursera global skill report 2022 जारी की गई और इसमें जो है Bharat किस sthan पर रहा? तो Bharat अड़सठवें sthan पर रहा ग्लोबल स्किल रिपोर्ट, ठीक। तो ग्लोबल स्किल रिपोर्ट 2022 में आपका Bharat अड़सठवें sthan पर रहा। पहले नंबर पे कौन रहा? तो पहले नंबर पे रहा आपका स्विट्जरलैंड, ठीक है ना। तो स्विट्जरलैंड आपके पहले नंबर पे रहा। ग्लोबल स्किल रिपोर्ट जो कि कौरसेरा ने जारी की है, इसमें Bharat की rank क्या थी? 68।
नेक्स्ट हमारा है टॉम टॉम ट्रैफिक index, फरवरी महीने में जारी की गई थी ये, और इसके अनुसार जो आपका मुंबई है ये दुनिया का पांचवा सबसे भीड़ भाड़ वाला शहर है। तो टॉम टॉम ट्रैफिक index में पूरे विश्व में जो सबसे भीड़ भाड़ वाला शहर था वो था आपका इस्तानबुल तुर्की, ये दुनिया का सबसे भीड़ भाड़ वाला शहर था। लेकिन अगर Bharat की बात की जाए कि तो Bharat में सबसे भीड़ भाड़ वाले शहरों में पहले नंबर पे आपका मुंबई है और विश्व में ये किस नंबर पे है तो विश्व में इसका sthan है पाँचवां। Okay, Tom Tom traffic index 2021 के लिए जारी की गई थी। अब देखते हैं आपके ये आपके Bharat में जो आपके कुछ रिपो सूचकांक जारी किए गए। तो गृह मंत्री अमित शाह के द्वारा Bharat का पहला जिला सुशासन सूचकांक किस राज्य के लिए जारी किया गया? तो गृह मंत्री अमित शाह ने जारी किया है जिला सुशासन सूचकांक और ये जारी किया गया है जम्मू कश्मीर के 20 जिलों के लिए, ठीक है। और जिला सुशासन सूचकांक में पाँच जिले आपके हैं जिनमें पहले नंबर पे कौन है? तो पहले नंबर पे आपका जम्मू है, ठीक है ना। तो जिला सुशासन सूचकांक जम्मू कश्मीर के लिए ही जारी किया गया और इसमें पहले नंबर पे आपका कौन सा जिला है? तो जम्मू जिला पहले नंबर पे है। किसने जारी किया? तो गृह मंत्री अमित शाह ने जारी किया था। नेक्स्ट हमारा है नीति आयोग ने आपका जारी किया कौन सा? बहुआयामी गरीबी सूचकांक। तो बहुआयामी जो है गरीबी सूचकांक, मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी index है ये, और इसे नीति आयोग ने जारी किया। सबसे गरीब राज्य किस कौन था? तो सबसे गरीब राज्यों में आपका बिहार था, दूसरे नंबर पे झारखंड था, तीसरे नंबर पे आपका उत्तर प्रदेश, चौथे पे मध्य प्रदेश है, पांचवें पे मेघालय है। तो उत्तर प्रदेश सबसे गरीब राज्यों में तीसरे नंबर पे था, ठीक है ना। पहले नंबर पे आपका बिहार था। सबसे कम गरीब राज्य या फिर सबसे अमीर राज्य भी कह सकते हो, वो कौन सा रहा? तो वो आपका केरल रहा। शून्य गरीबी कहाँ पे पाई गई, यानी कि गरीबी एकदम जीरो थी यहाँ पे, कोई गरीब नहीं था, तो ये आपका कोट्टयम जिला है जो कि कहाँ का है? तो ये भी आपके केरल का है, कोट्टयम जिला, जहाँ पे जीरो गरीबी रही, ठीक है ना। अगला हमारा है नीति आयोग द्वारा जारी निर्यात तत्परता सूचकांक में कौन सा राज्य पहले sthan पे है? तो ये भी याद रखना कि नीति आयोग ने ही जारी की है कौन सी निर्यात तत्परता सूचकांक, यानी कि एक्सपर्ट रेडीनेस index, ठीक है। तो एक्सपोर्ट रेडीनेस index जो है जारी की गई है और इसमें जो है आपके निर्यात तत्परता सूचकांक में पहले नंबर पे आपका गुजरात है, दूसरे पे आपका महाराष्ट्र और तीसरे पे कौन है? कर्नाटक। तो याद रखना कि निर्यात तत्परता सूचकांक में पहले नंबर पे गुजरात रहा है। नीति आयोग की एक और रिपोर्ट जारी की गई, ये कौन सी रिपोर्ट है? तो राज्य ऊर्जा और जलवायु सूचकांक जारी किया गया। तो राज्य ऊर्जा और जलवायु सूचकांक नीति आयोग ने जारी की। इसमें बड़े राज्यों की श्रेणी में पहले नंबर पे कौन रहा? तो पहले नंबर पे रहा आपका गुजरात, जो आपके बड़े राज्य हैं उनकी श्रेणी में। जो आपके छोटे राज्य हैं उनमें पहले नंबर पे कौन रहा? तो छोटे राज्यों में गोवा पहले नंबर पे रहा। और जो आपके केंद्र शासित प्रदेश हैं उसमें जो है पहले नंबर पे कौन रहा? तो ये रहा आपका चंडीगढ़। अगर मैं आपसे पूछ लूँ कि Bharat में वर्तमान में कितने राज्य हैं और कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं, तो आप कमेंट करके बताएंगे कि Bharat में वर्तमान में कितने राज्य और कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं। ओके, अगला हमारा है किस संस्थान ने देश का पहला कृषि भूमि मूल्य सूचकांक जारी किया? तो अभी जो है कृषि भूमि मूल्य सूचकांक भी जारी किया गया किसके द्वारा? आईआईएम अहमदाबाद के द्वारा, ठीक, कृषि मूल्य भूमि मूल्य सूचकांक। और इसके अनुसार जो है कृषि भूमि की जो सर्वाधिक कीमत है वो किस राज्य में है? तो कर्नाटक राज्य की जो भूमि की कीमत है वो सबसे अधिक है किस सूचकांक के अनुसार? कृषि भूमि मूल्य सूचकांक के अनुसार जो जारी किया गया आईआईएम अहमदाबाद के द्वारा। अब अगला हमारा है आपका फसाई से संबंधित, तो ये आपकी खाद्य से संबंधित एक संस्था है जो आपका इसके द्वारा जारी किया गया है चौथा राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक। तो खाद्य सुरक्षा सूचकांक में बड़े राज्यों में पहले नंबर पे आपका तमिलनाडु है खाद्य सुरक्षा सूचकांक में। छोटे राज्यों में आपका कौन है? तो छोटे राज्यों में आपका गोवा है। और केंद्र शासित प्रदेशों में जो है खाद्य सुरक्षा सूचकांक में पहले नंबर पे कौन है? तो ये रहा है आपका जम्मू कश्मीर, ठीक है। तो ये हमारे महत्वपूर्ण जो है आपके सूचकांक थे जो आपके Bharat और विश्व में जारी किए गए थे। तो ये आपको अगर यूजफुल लगा होगा तो अपने दोस्तों तक शेयर कर दीजिएगा जो किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, आप शेयर जरूर कर दिया कीजिए। वीडियो को आप क्या करेंगे, वीडियो को आप लाइक कर दिया कीजिए, ठीक है ना, अगर आप यहाँ तक देख रहे हो। और वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।